हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम, welcome to Rumana's kitchen. Friends, आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी chocolate चिप्स जो बच्चों को बहुत ही पसंद आती है, वो ice cream की रेसिपी और बहुत ही आसान तरीके से मैं आपको बताऊंगी। जो हम अमूल की ice cream खाते हैं फ्रेंड्स, chocochips वाली, बस ऐसे ही बनने वाली है। उसके लिए कुछ नहीं करना है फ्रेंड्स, बस एक कप के करीब हमें क्रीम ले लेना है। मैंने यहाँ पर हैवी क्रीम ले लिया है, एक कप के करीब। उसे ब्लेंडर की हेल्प से बहुत ही अच्छी तरीके से ब्लेंड कर लेना है। ब्लेंड ब्लेंड करते करते ये बहुत ही ठीक हो जाएगा, डबल से ट्रिपल क्वान्टिटी में हो जाएगा। उसके बाद मैंने यहाँ पर हाफ कप के करीब कंडेंस मिल्क डाल दिया है और दो टेबलस्पून के करीब कोको पाउडर डाल देना है। और ये है वेनिला एसेंस। वेनिला एसेंस आप कोई भी कंपनी का ले सकते हो। तीन से चार ड्रॉप मैंने वेनिला एसेंस के डाल दिए हैं। इसे बहुत ही अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। अगर आपके पास ब्लेंडर है तो ब्लेंडर की हेल्प से मिक्स करने का बहुत ही आसान तरीका है। अगर आपके पास ब्लेंडर नहीं है तो हाथों की हेल्प से भी आप मिक्स कर सकते हो। ये देखिए, ये ऐसी थोड़ी थिक कंसिस्टेंसी हो जाएगी। उसके बाद हमें क्या करना है, chocochips ले लेना है। ये बाज़ार में बहुत ही आसानी से मिल जाते हैं। chocochips मैंने यहाँ पर दो से तीन टेबलस्पून भरकर डाल दिए हैं। बस chocochips डालने के बाद जो कंटेनर में हमें ice cream जमाना है वो कंटेनर ले लेना है और बस इसे बहुत ही अच्छी तरीके से फिल कर देना है। और इसके ऊपर भी मैंने chocochips को स्प्रेड कर दिया है ताकि बच्चों को बहुत ही मज़ा आए। और आठ से दस घंटे के लिए ऐसे ही फ्रीज़ कर लेना है। आठ से दस घंटे फ्रीज़ करने के बाद आप देख सकते हो, ये देखिए कितना ज़बरदस्त हमारा chocochips वाला ice cream बन के रेडी हो चुका है। ये सेम अमूल का जो हम बाहर से मंगाते हैं chocochips ice cream, ऐसा ही टेस्ट आने वाला है। टेस्ट में कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होने वाला। और घर के सिंपल इंग्रेडिएंट से और बहुत ही हेल्दी तरीके से हमने इसे बनाया है। हम बाहर की ice cream मंगा कर खाते हैं लेकिन हमें नहीं पता वो कैसी है और उसे कैसे बनाई गई है। तो इस गर्मी में ये जमकर ice cream का मज़ा लीजिए। Thank you for watching. अस्सलाम वालेकुम।